हेलो गाईज, वेलकम बैक तो आवर चैनल, आज इस वीडियो में हम रोडीज 19 के सभी वाइल कार्ड एंट्रिस की बात करेंगे, आपने प्रोमो में देखे लिया आओगा कि रोडीज में वाइल कार्ड एंट्रिस होने जा रही है, तो अगर आप हर एक कंटेस्टेंट का ना जाता है, वो जर्नी पर जाता है, इस बार भी वही होगा, इन वाइल कार्ड में से सभी को जर्नी पर जाने का तो मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि तीन ही कंटेस्टेंट को सिलेक्ट किया जाएगा, जिनने बाकी की रोडीज के साथ हिस्सा बनने का मौका मिलेगा, अगर इन कंटिस्टेंट के बाद करें, तो पहली wildcard कंटिस्टेंट है, आकरिती नेगी जी हां, ये वही आकरिती नेगी है जिनको हमने PA round में भी देखा था एंड सेगंड कंटिस्टेंट होंगे नवीन कुमार, इसके बाद थर्ड कंटिस्टेंट होने वाली है, ली जिनको हमने पहले P.I. राउंड में देखा था लेकिन वो सिलेक्ट नहीं हो पाई थी फोर्थ कंटेस्टेंट है अन्मोल धवन और फिफ्थ और आखरी वाइल काड एंट्री होने वाली है कबीर बल्ला की तो ये हो गए पाँच वाइल काड एंट्रीस के नाम लेकिन जैसे मैंने आपको बताया था इन में से कोई तीन ही शो में रहेंगे इन पाँचों के बीच टास्क होंगे और जो भी इन टास्क को जीतेगा वही जरनी में आगे जाएगा आप दिसपॉइंट मत होईए हम आपक कंटेस्टेंट एंड तक रहेंगे उनके नाम है आकरिती नेगी नवीन कुमार और कबीर बल्ला जी हां ये तीनों वाइल काड सिलेक्ट होगे और अगर आप बात करें कि कौन सा वाइल कंटेस्टेंट किस गैंग मेंबर में होगा तो नवीन कुमार प्रिंस की गैंग में जाएंगे और आकरिती नेगी रिया चक्रबर्ती के गैंग में और गौतम की गैंग का इस्सा बनेंगे कबीर बल्ला इससे तीनों गैंग में एक एक नया कंटेस्टेंट एड हो जाएगा देखना इंट्रेस्टिंग होगा कि कौन सा वाइल कार्ड गेम को और वाइल बना देता है तो गाइस आप इन पांचों में से किस वाइल कार्ड कंटेस्टेंट को शो में आगे देखना चाहते हो हमें कॉमेंट करके जरूर जबताइएगा और अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करें और ऐसी ही और वीडियो के लिए डूंट फगट तो सब्सक् हुआ हुआ